बीजेपी नेता कविंदर गुप्ता ने दावा किया है कि पी-म की रैली पर आतंग की हमले का कोई असर नहीं होगा पहले से ज्यादा जजबे के साथ सामबा में पी-म की रैली होगी कविंदर गुप्ता नहीं कहा है कि जो आतंग की हमले पिछले तीन दिन से नजर आ रहे है अलग-अलग इलाकों में जम्मू और कश्मीर के इस से लोगों का जजबा खराब नहीं होगा और जादा जजबे के साथ पीम की रैली का इंतजार है और इन आतंकी हमलों का कोई असर नज़र नहीं आएगा पीम की रैली पर 24 एपरिल को जम्मू में सुरक्षा बलू ने आतंकी के बड़े हमले को नाकाम किया है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ जम्मू कश्मीर के पूर मुख्य मंतिय कविंदर गुपता जी कविंदर जी कैसे देखते हैं प्रदान मंतरी मोधी के दोरे से पहले इस हमले को को सब्भाविक बात है कि इस रैली को नाकामयाब करने के लिए हम पर दैश्चत फैलाने के लिए आने वाले समय में अमर्नास यात्तरा जिस परकारती हो रही है इन सभी चीजों को रोकने का प्रयास किया गया लेकिन हमारी जो जामाज पुलिस है सी आर पी आफ है आर बी ह सब्भाविक बात है पाकिस्तान की भुखमरी अपने अंदर के कारण से इस परकार के लोगों को यह कोशिय करते हैं लेकिन जब हमारे अजंसिस को एक फीडबैक मिला एक इंपुट मिली उसी के बाद उन्होंने जल्द इस चीज को अंजाम दिया जल्द इस चीज को अंज अंजाम दिया और आतंक्यू की बॉखलाहट है यह कहना है जमो कश्वीर के पूर्व उप्व मुख्य मंत्री कवंद्र गुपता का कैमरमेन पावन चोधरी के साथ आजय बासलू एबीपी नियूज जमो एबीपी नियूज आपको रखे आगे